हेलो फ्रेंट्स गूड आप्टरनून आज के वीडियो में हम आपको पताने वाले हैं गुड्स ट्रेन में यूज होने वाले ब्रेक वैन के वारे में यह ब्रेक वैन इंजन से जस्ट अपोजिट एंड पे लगा होता है जनरली जिस पे भारती रेल का करमट गार्ड अपनी द्यूटी पूरी करता है तो हम आपको दिखा रहे हैं यहां पर फोर वीलर ब्रेक वैन जिसका नाम है बीवी जेट सी आप इसके स्ट्रक्शर को देखे हैं यहां पर तो यहां पर दो सेट आफ वील्स यूज किये गए हैं दो एकसल पर साथ में अगर आप इसका नंबरिं है वह स्टार्ट होगा कहां से हमेशा 85 से स्टार्ट होगा तो यह सेंटर रेलवे का ब्रेक वैन है बीवी जेट सी स्कॉनिंग रेलवे होगा और इसका जो टेयर वेट है यह 14 टन है साथ में अगर आपको यह पूरा इस्ट्रक्शर एक बार में गुमा कर दिखा देता हूं कि कैसा कैसा अरेंजमेंट है इसमें क्या-क्या लगा हुआ है और अंदर का वी वी दिखाऊंगा आपको यह चमचमाता ब्रेक वैन इसके अंदर की structure की बात करें तो इसके अंदर क्या क्या है आईए देखते हैं को ज़्यादा special नहीं होता simple सा ये दोनों साइट पे guard के लिए एक sitting arrangement होता है दोनों साइट पे दोनों ends को देखने के लिए और ये यहाँ पे hand brake लगा होता है जिसको apply करके guard जो है तो इस brake pan को या पुरे rake को roll करने से रोकता है कई बार इसके अलावा यहाँ पे brake pipe और feet pipe का arrangement है quick coupling के through यहाँ पे जो gaze apply करके guard जो है तो अपना wagon या rake में कितना pressure है उसको ensure करते रहता है और साथ में कभी भी emergency अगर brake apply करना है तो यहाँ से direct वो guard emergency valve का use करके brake apply कर सकता है इस brake van के suspension system की अगर बात करें तो यहाँ पर leaf springs यूज की गई है यह pair of leaf springs है जो की bearing के ऊपर mounted की गई है तो एक तरह से हम देखें अगर तो यहाँ पर total nine pair of leaf springs यूज की गई है तो जिसमें की तीन जो है full length की है और बाकी short length की जैसे जैसे नीची आता जाते हैं वैसे जैसे इनका जो size है वो छोटा होता जा रहा है तो यह जो बड़ी leaf springs है इसको हम बोलते हैं master leaf springs और जो other leaf springs है इनको बोलते है graduated leaf springs springs जो की एक यू बोल्ट और center clamp के दोरा पूरी तरह से clamp हैं और साथ में इनके दुनों एजेस पर हमने यहाँ पे bound clips यूज की हुए हैं ताकि यह इनको पूरी तरह से bound करके रखे और जो इसका arrangement है और अगर देखें यह दोनों एंड पर जो इनकी आईज हैं एक तरह से यह दोनों एंड पर जो इनकी leaf springs की जो आईज हैं इधर भी देखें अगर तो इनकी आईज को एक शेकल पिन के द्वारा शेकल पिन के साथ जो एक fix structure ब्रैकेट बुलें तो इसके साथ जो है तो इसको अरेंज किया गया है तो जब भी कोई शौक और बंप जब भी ट्रैक इरिगुलर्टी के कारण फेस किया जाता है इसके द्वारा तो यह इस इसके तूरू यह क्या होती है जो सेमी एलिप्टिकल शेप की हैं यह लगवक्त स्ट्रेट शेप में आजाती है और फिर इस तरह से यह शौक को अब्जॉर्ब कर दी है तो यहां पर एक ब्रेकबीम पर जो है तो दो ब्रेकबीम उपरेट हो रहा है एक फॉर्वार्ड अंड से और दूसरा बैकवार् और यह एक तरह से safety bracket हो गया break beam के लिए और यहाँ पे और आपको हम दिखाते हैं यह है break beam का दूसरा end जिसको एक तरह से break shoe के थूरू यह break shoe लगा हुआ है यहाँ पे break shoe और यह 58 mm का K-type non-asbestos break block है इस break beam को operate होने के लिए यहाँ पे दो तरह से connection किया गया है यहाँ पे आप देख रहे हैं यह एक pull rod है जो की break cylinder live lever plate से आ रही है और यह नीचे push rod है तो इन्ही pull rod और push rod के movement से जो है तो wheel set पर break apply होते हैं करने के लिए यह डीवी है डीवी का यह operating handle है यह आर charger handle तो इस case में यहाँ से pressure निकलता है बीपी का जो pressure यहां से drop करते हैं अपन तो ऐसा pressure drop होने पर यह break cylinder है जिसका जो डाया है यह 12 inch है और इसका piston stroke है 70 plus minus 10 mm तो यह break cylinder बीपी pressure के drop होने पर operate होता है जिसके साथ इसका piston जो है यह बाहर निकलता है और यह piston बाहर निकलने पर आपको दिखाएं तो यह जो live lever plate है यह operate होती है और यह live lever plate अपने just reverse की ओर जाएगी इधर की ओर जाएगी जिससे इसका motion forward होगा और pull rod आगे की और खिचेगी और push rod पीछे की और खिचेगी तो इस तरह से दोनो pull rod और push rod, pull rod के forward और push rod के reverse motion के कारण जो है तो दोनो side से break block operate होंगे यही similar arrangement जो है तो एक और plate जो यह live lever plate है इसके साथ में एक और plate यहाँप से associated है तो जब live lever plate move करेगी तो इसके साथ यह भी move क करेगा तो similarly जैसे यह long pull rod यह पीछे जाएगा और वो जो उसके साथ push rod है जो associated है वो आगे क्यों रहाएगा तो इस तरह से simultaneous जो है तो इन दोनों wheel set पर break block लगेगा और break apply होंगे तो इस तरह से हमने goods van में goods train में use होने वाले guard van का एक चोटा सा review दिया आपको अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like, share और subscribe करें और भी आगे हम इसी तरह से आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे तब तक साथ में रहने के लिए धन्यवाद आपको दिन शूबो